हेलो एवरीवन, मैं आपका जी एजुकेटर Piyush Sir आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं let's crack bank exam पर और Unacademy पर। दोस्तों, <clears throat> आपने आईबीपीएस कैलेंडर देखा होगा, आईबीपीएस कैलेंडर आ चुका है, आप सभी को बधाई हो। लेकिन यहां पे एक प्रश्न जो अभी मैंने आपको पूछा है कि क्या nra cet में केवल Clerk ही के एग्जाम काउंट होंगे, P.O का एग्जाम वैसे ही होगा जैसे पहले होता आया है और इस साल हो रहा है वैसे ही होगा। तो दोस्तों, इस बात को पुख्ता प्रमाण हमें यहां पे आईबीपीएस कैलेंडर में ही मिले हैं। अगर आप देखिए <clears throat> तो देखिए P.O का एग्जाम यहां पे प्री एग्जामिनेशन अगर देखा जाए तो आरआरबी से शुरू होगा। ऑफिस असिस्टेंट को हम लोग रीजनल रूरल बैंक में Clerk कहते हैं। क्या कहते हैं? Clerk कहते हैं। ऑफिसर स्केल वन को P.O कहते हैं। P.O के आगे कोई स्टार नहीं लगा है, ऑफिस असिस्टेंट के आगे स्टार लगा है। इसके बाद यहां Clerk के आगे स्टार लगा है, P.O के आगे स्पेशलिस्ट ऑफिसर के आगे कोई भी स्टार नहीं लगा है। और फिर इस स्टार को बताया गया। देखिए, पहले तो मैं आईबीपीएस कैलेंडर के बारे में बता दूं कि <clears throat> आठवां महीना यानी अगस्त में आरआरबी का आप लोग का एग्जाम होगा। उसके बाद Clerk का एग्जाम यहाँ 28 अगस्त से प्री शुरू होगा। फिर आपका P.O का एग्जाम अक्टूबर में होगा और स्पेशलिस्ट एग्जाम जो है दिसंबर में होगा। और आखिरी जो मेंस पेपर होगा वो 29 जनवरी 2023 को होगा। ये 22-23 का कैलेंडर है, पूरा का पूरा कैलेंडर आ चुका है 22-23 का। मैं यहां पे जो बताने की कोशिश कर रहा हूं कि स्टार के बाद यहां पे ये वर्ड पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, पुख्ता प्रमाण है जिस बात के। nra cet जब आई थी तो हम लोग ये जान रहे थे कि ये 3 साल के लिए स्कोर वैलिड होगा और 3 एग्जाम होंगे, 10th level, 12th level और ग्रेजुएशन लेवल के। ग्रुप बी और सी के लिए होगा, ना तो डी के लिए होगा ना ए के लिए, यानी अधिकारी रैंक के लिए नहीं होगा ना प्यून रैंक के लिए होगा, बी और सी के लिए होगा। तो हम लोगों ने सोचा था कि बी में P.O आएगा और सी में Clerk, लेकिन यहां पे इन्होंने Clerk को ग्रुप बी में डाला है। देखिए, ग्रुप बी पोस्ट और P.O को इन्होंने ग्रुप ए में डाला है, तो इसका मतलब ग्रुप ए के लिए तो nra cet है ही नहीं। ये सीधे सीधे बता रहा है subject to not holding of CET by NRA for group B post, यानी कि nra cet अगर आ गया तो Clerk के अलग से एग्जामिनेशन नहीं होंगे, केवल P.O वाले एग्जामिनेशन होंगे।
NRA CET में ही अब सब कंबाइंड एग्जामिनेशन होगा, बैंक का, एसएससी का, रेलवे का, Clerk लेवल का। आप लोग के लिए ये इंफॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है कि NRA CET में केवल Clerk के एग्जामिनेशन आएंगे, P.O. के नहीं आएंगे। एक बहुत अच्छी जानकारी है कि आपका जो एग्जिस्टिंग फॉर्मेट है वही P.O. के लिए चलेगा, केवल Clerk के कंबाइंड एग्जामिनेशन होंगे NRA CET में। यही इंफॉर्मेशन देने के लिए मैं आपके सामने यहां पे आज आया हूं। मैं Piyush Sir आपको let's crack bank exam पे रोज सुबह साढ़े पांच बजे Daily Current Affairs पढ़ाता हूं, आपका जी एजुकेटर। धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू सो मच, जय हिंद।